Hello everyone, welcome back in YCP English Mantra. दोस्तों, आज आपको इस वीडियो में सिखाने वाले हैं Emphatic sentence से। इसका हिंदी मीनिंग है जोरदारवाक्य, यानी इसमें जो बातें कही जाती हैं उन पर जोर दी जाती हैं, उसमें जो वाक्य बोले जाते हैं उन पर जोर डाल करके वाक्य कहे जाते हैं और ऐसे वाक्यों में तो या फिर तो सही जुड़ा हुआ रहता है और इसमें हम यूज करते हैं do, does, did का। तो आइए पहले हम बात करते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस से। इसका हिंदी मीनिंग है अनिश्चित वर्तमान काल और ऐसे सेंटेंस के लास्ट में ता तो है, ती तो है, ते तो है जुड़े हुए रहते हैं। तो आइए इसका रूल देखते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, इसके बाद लिखेंगे डू या डज, इसके बाद लिखेंगे मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा और लास्ट में अदर वर्ड आएगा। और गाइज सिंगुलर के साथ हम डज का प्रयोग करते हैं और प्लूरल के साथ डू का प्रयोग करते हैं। तो आइए एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छे से समझ लेते हैं। मैं स्कूल जाता हूँ। गाइज ये हमारा नॉर्मल सेंटेंस है जिसे आप लोगों ने टेंस में पढ़ा होगा। इसका इंग्लिश हो जाएगा I go to school, I go to school. तो आइए इसे Emphatic sentence बनाते हैं। अगर आपको Emphatic sentence बनाना है तो इसमें तो लगाना होगा और हमारा सेंटेंस हो जाएगा मैं स्कूल जाता तो हूँ, मैं स्कूल जाता तो हूँ। तो गाइस ये हमारा Emphatic sentence बन गया और इसका इंग्लिश हो जाएगा I do go to school, I do go to school. Guys जैसा कि आपको पता है कि आई प्लूरल है इसलिए हमने यहाँ पर डू का यूज किया है। और गाइस जब हमारा Emphatic sentence बनता है तो वहाँ पर हम एस सी एस का यूज नहीं करते हैं क्योंकि यहाँ पर हम हेल्पिंग वर्ब का यूज कर रहे हैं। तो आइए अगला एग्जाम्पल देखते हैं। वह पढ़ता है। गाइस ये हमारा नॉर्मल सेंटेंस है, जो रूल आपने टेंस से पढ़ा हुआ है यहाँ पर वही रूल फॉलो करेंगे और इसमें एस सी एस का प्रयोग करेंगे क्योंकि हमारा ये नॉर्मल सेंटेंस है और इसका इंग्लिश हो जाएगा ही रीड्स। ही रीड्स। अगर इसको Emphatic बनाना है तो हम बोलेंगे वह पढ़ता तो है, वह पढ़ता तो है। गाइस हमारा Emphatic sentence बन गया और इसका इंग्लिश हो जाएगा he does read, he does read. तो आइए अगला एग्जाम्पल देखते हैं। मैं तुमको याद करता हूँ, I miss you, I miss you, जो कि हमारा नॉर्मल सेंटेंस है। तो आइए Emphatic sentence देखते हैं। मैं तुमको याद करता तो हूँ, मैं तुमको याद करता तो हूँ। इसका इंग्लिश हो जाएगा I do miss you, I do miss you. Now the next one is Sita और गीता अंग्रेजी बोलती हैं। ये हमारा नॉर्मल सेंटेंस है, इसका इंग्लिश हो जाएगा Sita and Geeta speak English, Sita and Geeta speak English. अगर इसे Emphatic बनाना है तो हम बोलेंगे सीता और गीता अंग्रेजी बोलती तो हैं, सीता और गीता अंग्रेजी बोलती तो हैं। इसका इंग्लिश हो जाएगा Sita and Geeta do speak English, Sita and Geeta do speak English. Guys हमारा प्लूरल है सब्जेक्ट, यहाँ पर सीता गीता दो लोग हैं इसलिए हमने यहाँ पर डू का यूज किया है। तो गाइस आइए बात करते हैं पास्ट इंडेफिनिट टेंस की और जानते हैं कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस में Emphatic sentence कैसे बनाएंगे। पास्ट इंडेफिनिट टेंस का हिंदी मीनिंग होता है अनिश्चित भूतकाल और ऐसे सेंटेंस के लास्ट में आता है ता तो था, ती तो थी, ते तो थे, आ तो सही, ई तो सही, ए तो सही। तो आइए इसका रूल देखते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, इसके बाद डिड लगाएंगे, इसके बाद लिखेंगे मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा और लास्ट में अदर वर्ड आएगा। तो आइए एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छे से समझ लेते हैं। मैं जानती थी। गाइस ये हमारा नॉर्मल सेंटेंस है। जैसा कि आपको पता होगा कि नॉर्मल सेंटेंस में पास्ट इंडेफिनिट टेंस के पास्ट में हम मेन वर्ब का सेकंड फॉर्म यूज करते हैं। तो यहाँ पर इसका इंग्लिश बनाएंगे आई न्यू, आई न्यू। अगर आपको बोलना है Emphatic sentence तो यहाँ पर हम तो लगाएंगे और सेंटेंस बनाएंगे मैं जानती तो थी, मैं जानती तो थी, और इसका इंग्लिश हो जाएगा I did know, I did know. Guys जब डिड का यूज करेंगे तो इसके बाद हम फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे। Now the next one is Rahul दूध पीता था। ये हमारा नॉर्मल सेंटेंस है, इसका इंग्लिश हो जाएगा Rahul drank milk, Rahul drank milk. अगर आपको Emphatic sentence बनाना है तो हम बोलेंगे राहुल दूध पीता तो था, राहुल दूध पीता तो था। इसका इंग्लिश हो जाएगा Rahul did drink milk, Rahul did drink milk. Guys यहाँ आपने देखा कि मैंने डिड के साथ फर्स्ट फॉर्म का यूज किया है, आपको इस गलती से भी सेकंड फॉर्म का यूज नहीं करना है Emphatic sentence में। Now the next one is मैंने बोला, आई स्पोक, आई स्पोक। अगर आपको बोलना है Emphatic sentence तो बोलेंगे हम मैंने बोला तो सही, मैंने बोला तो सही। इसका इंग्लिश हो जाएगा I did speak, I did speak. Now the next one is उसने देखा। ये हमारा नॉर्मल सेंटेंस है, इसका इंग्लिश हो जाएगा ही सा, ही सा। तो ये बनाते हैं इसको emphatic, इसका Emphatic sentence होगा उसने देखा तो सही, उसने देखा तो सही। इसका इंग्लिश हो जाएगा he did see, he did see. तो गाइस ये रहा हमारा पास्ट इंडेफिनिट टेंस। तो आइए बात करते हैं पजेशन की। पजेशन का मतलब होता है अधिकार, यानी किसी के पास किसी वस्तु का होना या किसी चीज़ का होना। तो वहाँ पर हम यूज करते हैं has, have, had. Present tense में हम हैज हैव यूज करते हैं और पास्ट टेंस में हैड का यूज करते हैं। और यहाँ पर इसका मीनिंग होता है पास होना, यानी कोई चीज़ या कोई वस्तु किसी के पास है। और यहाँ पर इसका मीनिंग होता है पास है तो सही, पास था तो सही। तो आइए इसका रूल देखते हैं। सबसे पहले लिखेंगे सब्जेक्ट, इसके बाद आएगा do does did, इसके बाद हैव आएगा, इसके बाद लिखेंगे थिंग या नेम, यानी जिस चीज़ की बात की जा रही है। तो गाइस अगर प्रेजेंट टेंस होगा तो हम do does का यूज करेंगे, अगर पास्ट टेंस होगा तो हम डिड का यूज करेंगे। सिंगुलर के साथ डज और प्लूरल के साथ डू का यूज करेंगे। तो आइए एग्जाम्पल देखते हैं। उसके पास एक मोबाइल है, ये हमारा नॉर्मल सेंटेंस है, इसका इंग्लिश होगा he has a mobile, he has a mobile. अगर आपको बनाना है Emphatic sentence तो हम बोलेंगे उसके पास एक मोबाइल है तो सही, उसके पास एक मोबाइल है तो सही, या फिर आप कह सकते हैं उसके पास एक मोबाइल तो है, तो इसका इंग्लिश हो जाएगा he does have a mobile, he does have a mobile. Now the next one is मेरे पास पैसा है, ये नॉर्मल सेंटेंस है, इसका इंग्लिश हो जाएगा I have money, I have money. आइए इसी को बनाते हैं emphatic. इसका emphatic sentence होगा, मेरे पास पैसा है तो सही, मेरे पास पैसा है तो सही। या फिर आप कह सकते हैं मेरे पास पैसा तो है। इसका इंग्लिश हो जाएगा I do have money, I do have money. Now the next one is Raju के पास गाय थी। गाय जी हमारा पास्ट टेंस है और हमारा नॉर्मल सेंटेंस है। इसका इंग्लिश हो जाएगा Raju had a cow, Raju had a cow. तो आइए बनाते हैं इसका emphatic. इसका emphatic sentence होगा राजू के पास गाय थी तो सही, राजू के पास गाय थी तो सही। इसका इंग्लिश हो जाएगा Raju did have a cow, Raju did have a cow. या फिर आप ऐसा भी बोल सकते हैं राजू के पास गाय तो थी, राजू के पास गाय तो थी। इसका भी इंग्लिश वही होगा Raju did have a cow. तो गाय जी हमारा रहा पोजेशन का सेंटेंसेज। आइए अब बात करते हैं इंपरेटिव सेंटेंस की। इंपरेटिव सेंटेंस का मतलब होता है आज्ञा सूचक वाक्य। ऐसे सेंटेंस में लगा रहता है जरूर, अवश्य या फिर तो सही। आइए इसका रूल देखते हैं। सबसे पहले डू आएगा, इसके बाद लिखेंगे मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा और लास्ट में अदर वर्ड आएगा। तो आइए एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छे से समझ लेते हैं। वहाँ जाओ, गो देयर, गो देयर, जो कि हमारा नॉर्मल सेंटेंस है। आइए इसी को बनाते हैं emphatic sentence. वहाँ जरूर जाओ, वहाँ जरूर जाओ, या फिर आप कह सकते हैं वहाँ जाओ तो सही, वहाँ जाओ तो सही। तो इसका इंग्लिश हो जाएगा do go there, do go there. तो गाइस ज़्यादातर हमारे सेंटेंस में ज़रूर या अवश्य यूज होता है emphatic बनाने के लिए। बहुत ही कम केसेज में लोग यूज करते हैं तो सही का, तो आप भी ज़्यादातर यूज करिए ज़रूर या अवश्य का। तो आइए बात करते हैं अगले सेंटेंस की। अंग्रेजी बोलो, जो कि हमारा नॉर्मल सेंटेंस है, इसका इंग्लिश हो जाएगा स्पीक english, स्पीक english. अगर इसको बनाना emphatic sentence तो हम बोलेंगे अंग्रेजी अवश्य बोलो, अंग्रेजी अवश्य बोलो, या फिर आप कह सकते हैं अंग्रेजी बोलो तो सही, अंग्रेजी बोलो तो सही। तो इसका इंग्लिश हो जाएगा do speak english, do speak english. Now the next one is मुझे पैसे दो, give me money, give me money, जो कि हमारा नॉर्मल सेंटेंस है। आइए इसी को बनाते हैं emphatic. मुझे पैसे ज़रूर देना, मुझे पैसे ज़रूर देना, या फिर आप कह सकते हैं मुझे पैसे देना तो सही, मुझे पैसे देना तो सही। इसका इंग्लिश हो जाएगा do give me money, do give me money. That's it friends, आज की वीडियो में बस इतना ही। तो गाइज उम्मीद करते हैं कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। अगर emphatic sentence के बारे में कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आइए करते हैं आपसे क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन है आपसे, मैं आपकी मदद करता तो हूँ। Now the next one is Atul के पास नौकरी है तो सही। तो गाइज इन दोनों सेंटेंस का इंग्लिश क्या होगा आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक कमेंट हमें मोटिवेशन देता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। और फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Till then bye bye, take care, keep learning, keep practicing.